हाय फ्रेंड्स, आज हम बनाने जा रहे हैं khasta samosa. बाज़ार जैसे halvai जैसे आप घर पर भी khasta samosa बना सकते हैं। तो सबसे पहले मैं मैदा को गूँथ लूँगी। तो यहाँ पर मैंने 500 ग्राम मैदा लिया है। स्वाद अनुसार मैंने इसमें नमक डाला है। थोड़ा सा मैंने यहाँ मंगरेला डाला है। थोड़ा सा मैंने यहाँ अजवाइन डाला है। और इसमें मैंने आधा कटोरी तेल डाला है। और अच्छे से हम मैदे में इसे मिला लेते हैं। आटा को हमें बिल्कुल ही सख्त गूँथना है। तो मैंने अच्छे से इसे मैदे में मिला लिया और अच्छे से ये तेल है जो मैदे में मिल गया है। मुट्ठी बांधकर आप इस तरह से चेक कर सकते हैं। तो मुट्ठी बंधा रहा है। तब हम इसमें थोड़ा थोड़ा पानी डालकर इसे बिल्कुल सख्त डो तैयार कर लेते हैं। जब भी आप samosa का आटा लगाते हैं तो थोड़ा सख्त लगाए, उससे जो samosa बनता है वो थोड़ा बहुत ही khasta बनता है और बहुत ही कम तेल भी लगता है। तो इसी तरह से हम थोड़ा थोड़ा पानी लेकर मतलब ये आटा को हम गूँथ लेंगे। तो यहाँ पर हमने आटे को अच्छे से गूँथ लिया है और इसे हम पंद्रह मिनट के लिए सेट हो तब तक हम आलू मसाला तैयार कर लेते। तो यहाँ पर मैंने बॉयल किया हुआ आलू लिया है और उसका छिलका मैंने निकाल दिया है और इसे हम अच्छे से मसल लेते हैं। तो यहाँ हमने आलू को अच्छे से मसल लिया है। गैस पर मैंने कढ़ाई गर्म होने के लिए रख दिया है। दो चम्मच मैंने यहाँ सरसों का तेल डाला है। आप कोई भी तेल यूज करते हैं वो आप इसमें डाल सकते हैं। एक चम्मच मैंने यहाँ पचफोरन डाला है और ये मैंने अदरक, लहसुन, हरा मिर्च का पेस्ट लिया है और इसमें हम एक चम्मच पेस्ट को डाल देंगे। और एक चम्मच मैंने यहाँ हल्दी पाउडर डाला है। एक चम्मच मैंने लाल मिर्च का पाउडर डाला है। एक चम्मच मैंने यहाँ धनिया पाउडर डाला है। आधा चम्मच मैंने यहाँ गोलकी जीरा का पाउडर डाला है। और मसालों को हम दो मिनट तक ला भून लेते हैं। तो यहाँ हमारा मसाला है जो भुंजा गया है। तब हम इसमें मटर डालेंगे। मटर को मैंने बॉयल नहीं किया है, मटर है जो कच्चा है। तो इसे हम मसाले में अच्छे से मिलाकर भून लेते हैं ताकि मसाला भी पक जाएगा। तो तीन से चार मिनट तक मीडियम गैस पर इसे हम मटर को पका लेंगे। तो यहाँ पर मैंने स्वाद अनुसार नमक डाला है और इसे हम मिला लेते हैं। इसे फिर से हम मिला लेते हैं। तो मटर जब पक गया है तब हम इसमें आलू डालेंगे। आलू डालकर हम इसमें अच्छे से इसे मिला लेते हैं।
आलू को तीन से चार मिनट तक ला भूनना है। यहाँ भूना हुआ मैंने मसाला डाला है। ये मसाला मैंने कितनी बार अपने वीडियो में डाल चुके हैं तो आप वहाँ से आप देख सकते हैं। यहाँ पर मैंने चाट मसाला डाला है और इसे हम अच्छे से मिला लेते हैं। तो आलू भी हमारा अच्छे से भुंजा गया है। तब हम इसमें बारीक कटा हुआ धनिया डालेंगे और गैस को हम बंद कर देंगे। होने के बाद हम इसे प्लेट में निकाल लेते हैं। तो यहाँ पर हमने प्लेट में निकाल लिया है। मैदा भी हमारा सेट हो गया है। तो हम इस तरह से इसका छोट बड़ा बड़ा थोड़ा बॉल्स तैयार करेंगे। एक बार में आ या तो आप तीन चार या तैयार कर ले या तो एक एक करके आप तैयार करें और इसे बेलते भी जाए। इसी तरह से हम दूसरा भी तैयार कर लेते हैं। तब हम इसे बेलना स्टार्ट कर रहे हैं। जब भी आप बेलते हैं ये इसको तो थोड़ा मोटा ही इसे रखा करें, इसे ज़्यादा पतला ना रखें। तो यहाँ पर मैंने थोड़ा मोटा ही इसे रखा है, बिल्कुल एक बराबर मैंने इसे बेला है और इसे एक बराबर करके हम इसे काट लेते हैं। और इसी तरह से हम सारे तैयार कर लेते हैं। तो यहाँ पर मैंने सारे तैयार कर लिए। तो एक इस तरह से हम उठाएँगे और किनारे पर हम पानी लगाएँगे और इसे इस तरह से हाथों से दाबते हुए बिल्कुल कॉर्न का शेप दे रहे हैं। और इसको हम थोड़ा सा मूंद देंगे और इसमें हम आलू का स्टफिंग को भर देंगे। इसमें हम ज़्यादा नहीं भरेंगे, नहीं तो ये फट सकता है। और इस तरह से हाथ से इसे दाबते हुए अंदर कर लेंगे और फिर किनारे पर हम पानी लगाएँगे। दूसरी तरफ़ इस तरह से फोल्ड करके और इसे इस तरह से आप चिपका देंगे। इसी तरह से हम सारे समोसे तैयार कर लेंगे।
तो यहाँ पर हमने सारे समोसे को तैयार कर लिया है। गैस और तेल भी हमारा गर्म हो गया है। तब हम एक एक करके इसमें समोसे को डाल देंगे। तलते वक्त आप गैस को बिल्कुल ही मीडियम रखें ताकि अंदर तक बिल्कुल ही पक जाए। अब हम इसे दूसरी तरफ़ पलटते हैं। इसी तरह उलट पलट के हम इसे गोल्डन ब्राउन होने तक तल लेंगे। तो samosa हमारा गोल्डन ब्राउन का हो गया है। तब हम इसे एक प्लेट में निकाल लेते हैं। और इसी तरह से हम सारे samosa बनाकर तैयार कर लेंगे। ये samosa फ्रेंड्स बाज़ार और halvai से भी जैसा घर पर आप बना सकते हैं। बस थोड़ा सा आपको ध्यान देना है कि तलते वक्त गैस को आप बिल्कुल ही मीडियम रखें। इसे samosa जो khasta बहुत बनता है और खाने में भी बहुत ज़्यादा testy लगता है। फिर आप बाज़ार से खाने से बंद कर देंगे और घर पर ही अच्छा samosa बना सकते हैं। यहाँ पर मैंने टमाटर के चटनी के साथ सर्व किया है। आप अपने मनपसंद चटनी के साथ इसे खा सकते हैं। खाने में बहुत ज़्यादा testy है। तो एक बार मेरे तरीके से आप samosa ज़रूर बनाएं, आपको बहुत ज़्यादा पसंद आएगा।